हम सब जानते हैं कि आगामी विधानसभा चुनाव बहुत महत्वपूर्ण होने जा रहे हैं। ये माना जा रहा है कि ये सत्ता का सेमीफाइनल है और हमेशा ही होता है कि ये पांच राज्यों के चुनाव जो है, खासतौर पर इनमें जब तीन राज्यों में सीधे सीधे कांग्रेस और BJP की टक्कर होती दिखाई दे रही है। छत्तीसगढ़, madhya pradesh, Rajasthan, इनके चुनाव बहुत अहम माने जा रहे हैं। Rajasthan में चेहरे को लेकर जो घमासान चलता रहा, कांग्रेस कुछ हद तक थाम पाई है, लेकिन Rajasthan में वसुंधरा का चेहरा हो या किसी और का चेहरा हो या प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे पर ही Rajasthan का चुनाव लड़ा जाएगा और ये कितना सही फैसला होगा BJP का, जैसी बहुत सी महत्वपूर्ण बातें हैं। ऐसे ही madhya pradesh और छत्तीसगढ़ के क्या समीकरण है, इस पर बातचीत करने के लिए जो मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं उनका परिचय आपसे करवा देता हूं। वरिष्ठ पत्रकार अवधेश कुमार जी हमारे साथ मौजूद हैं। अवधेश जी, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
वरिष्ठ पत्रकार जयशंकर गुप्ता जी हमारे साथ मौजूद हैं, आपका स्वागत है जयशंकर जी। विनोद अग्निहोत्री जी वरिष्ठ पत्रकार भी हैं, टेलीविजन का चेहरा भी हैं, लगातार अपनी एनालिसिस रखते रहते हैं। वरिष्ठ पत्रकार राज बिहारी जी मेरे साथ मौजूद हैं। आज हमारे साथ Khabro ke Khiladi में एक नए मेहमान जुड़ रहे हैं और वरिष्ठ पत्रकार हैं, जाने माने राजनीतिक विश्लेषक हैं, शुभ्रता भट्टाचार्य जी, आपका भी सर बहुत बहुत स्वागत है। Amar Ujala डॉट कॉम के संपादक जयदीप कर्णिक भी हमारे साथ लगातार बने रहेंगे और वो आपको बताएंगे कि किस तरीके से ये राजनीतिक घटनाक्रम विपक्षी एकजुटता या फिर एनडीए की तैयारियों को प्रभावित करता है, जो हाल के दिनों में देखने को मिला है। जयशंकर जी, शुरुआत आपसे करना चाहूंगा। अभी हमने जो कर्नाटक हिमाचल के चुनावी नतीजे देखे उसके बाद उत्साहित कांग्रेस, आपको लगता है कि आगामी विधानसभा चुनाव पर इनका असर पड़ेगा? और एक ऐसे समय पर जब Rajasthan में तो ये माना जा रहा था कि कांग्रेस गई लेकिन कुछ हद तक थाम लिया, तो आपको लगता है कि इसको थामने में कांग्रेस कामयाब हुई है? इन तीन राज्यों पर आप क्या असर देखते हैं हाल के राजनीतिक घटनाक्रम का?
एक तो महंगाई और बेरोजगारी का मुद्दा बहुत हावी रहेगा, क्योंकि बहुत जल्दी अभी हमको लगता है नहीं कि टमाटर नीचे आ जाएगा। एक बात ये, विपक्षी एकजुटता खास मायने नहीं रखती है, क्योंकि इन तीनों राज्यों में, Rajasthan में, madhya pradesh में, छत्तीसगढ़ में भाजपा बनाम कांग्रेस का चुनाव होगा। कांग्रेस ने जरूर madhya pradesh में गोंडवाना गणतंत्र पार्टी जैसे लोगों के जो क्षेत्रीय जो दल हैं उनको अपने साथ जोड़ लिया है। आदिवासी जो बड़े पैमाने पे हैं छत्तीसगढ़ में, जैसे नंद कुमार साय जैसे BJP के बड़े नेता जो रहे, वहाँ के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे, नेता विरोधी दल भी रहे, वो कांग्रेस में आ गए। हमको लग रहा है कि छत्तीसगढ़ और madhya pradesh तो भाजपा के हाथ, मतलब भाजपा कहीं नहीं दिखेगी, कांग्रेस की सरकारें आएगी।
क्यों लग रहा है आपको ऐसा?
जिस तरह का माहौल दिखाई दे रहा है, देखिए कर्नाटका में जिस तरह से चुनाव से पहले BJP छोड़ छोड़ करके लोग आ रहे थे कांग्रेस में, अभी वही दृश्य में मुझे दिखाई दे रहा है madhya pradesh में, लोग भाग भाग करके भगदड़ मची हुई है।
हम्म तो हर पंद्रह दिन में गृह मंत्री अमित शाह वहां पर बैठक करने वाले हैं, संगठन को मजबूत करने को लेकर।
अब वो तो देखिए, इस मामले में इनका कोई जवाब नहीं है। मैं इनकी बहुत सराहना करता हूं, नरेंद्र मोदी जी की भी, अमित शाह जी की भी, कि तीन सौ पैंसठ दिन सोलह घंटे अठारह घंटे वो राजनीति करते हैं, राजनीति के अलावा कुछ नहीं करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो तो काम ठीक है, एक चुनाव होता है दूसरे चुनाव में जाकर के भिड़ जाते हैं, अपना काम करते हैं।
ठीक है, इसी सवाल पर मैं जरा पीछे से आगे आता हूँ। सुब्रत जी, आप मुझे बताएं कि आपको आगामी विधानसभा चुनाव में क्या स्थितियां दिख रही हैं? madhya pradesh और छत्तीसगढ़ को लेकर अपना समीकरण बताया जयशंकर जी ने। Rajasthan को लेकर हालांकि कहना बड़ा मुश्किल है क्योंकि BJP जो है उसकी अपनी तैयारियां हैं, बड़े बड़े नेताओं की कारपेट बॉम्बिंग जो है वो एक तरीके से शुरू हो गई, रैलियां चल रही हैं और चेहरे का और एंटी इनकम्बेंसी रिवाज जो भी कह लें, आप फिर भी क्या कहेंगे तीनों राज्यों में क्या स्थितियां लगती हैं?
पहले तो मैं ये कहूँगा कि इनको सेमीफाइनल कहना शायद गलत होगा, अलग टूर्नामेंट है।
हम्म
लोकसभा चुनाव अलग टूर्नामेंट है, क्योंकि 18 में हमने देखा कि भाई कांग्रेस ने अच्छा किया, उसके बाद लोकसभा में क्या हुआ, जो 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 भी अब मैं जयशंकर जी से सहमत हूँ कि छत्तीसगढ़ और madhya pradesh में कांग्रेस की ज़मीन ठीक है, तो BJP की ज़मीन भी ख़राब नहीं है।
हाँ, उसका हमने जिक्र भी किया कि लोकसभा चुनाव में नतीजे। हम्म।
क्या छत्तीसगढ़ में उन्होंने रमन सिंह को छोड़ दिया है, इसका मतलब कि उनको नए लीडर की तलाश है। madhya pradesh में चूंकि पुराना कांग्रेसी, घाघ कांग्रेसी कमलनाथ बैठा हुआ है, जिसने क्या किया, इसने पहले हम सुनते थे छत्तीसगढ़ में गोंडवाना पार्टी है, बीएसपी है ग्वालियर क्षेत्र में, ये सब अब उनका कोई जिक्र नहीं हो रहा है। तो कमलनाथ ने ऑलमोस्ट अपोजिशन लेस कर दिया अपने अपने इलाके में, और एंटी इनकम्बेंसी, क्योंकि शिवराज जी की सरकार बहुत साल चली है।
हम्म।
अब आते हैं Rajasthan पर। Rajasthan में जैसे कि कर्नाटक में कांग्रेस ने शगुफा छोड़ा था फोर्टी परसेंट सरकार, बीकानेर की के स्पीच में मोदी ने मोदी ने कह दिया कि ये एट्टी फाइव परसेंट कमीशन सरकार है, तो पलटवार।
हम्म। हम्म।
और सोलह तारीख से जेपी नड्डा जाके वहाँ पर एक आंदोलन छेड़ने वाले हैं।
हम्म।
तो BJP, क्योंकि कांग्रेस के अंदर अंतर्कलह है, कांग्रेस के अंदर अब जो है सचिन पायलट ने जो मुद्दे उठाए गहलोत के खिलाफ, अब वो चुप बैठ के बातें लगे, पर मुद्दे तो आ गए ना। मुद्दे किसके खिलाफ है? सरकार के खिलाफ है। मुद्दे मुद्दे मुद्दे
बट बट इसमें इसमें एक महत्वपूर्ण बिंदु ये है कि जो बात उठानी चाहिए थी BJP को, पहले से सचिन पायलट उठाकर बैठ गए और ऐसा लगता है कि कांग्रेस जो है वो खुद ही इस इस सबको अपने पाले में ले आई, मांगों को मान भी लिया है, डिफ्यूज कर दिया, उन पेपर लीक का मुद्दा है।
डिफ्यूज नहीं होगा, डिफ्यूज नहीं होगा, क्योंकि देखिए वहाँ पर जो है BJP, अब Rajasthan की खबरें दिल्ली में पता नहीं, आपका Amar Ujala का वहाँ पर एडिशन भी है जयपुर में, तो वो थाली बजाओ आंदोलन और इस किस्म के जो आंदोलन करेंगे, क्योंकि भाजपा का वहाँ पर एक बहुत ही सक्रिय संगठन रहा है शुरू से, शेखावत जी के ज़माने से, ठीक है ना, वो आज भी जिंदा है और उस, उस उसमें भी अंतर्कलह है, हम जानते हैं।
जी, हम्म। मुझे आपकी बात समझ में आई। madhya pradesh, छत्तीसगढ़ कांग्रेस थोड़ा मजबूत है, BJP भी ठीक है, देखना होगा आने वाला, लेकिन Rajasthan में BJP की स्थिति मजबूत दिख।
BJP की स्थिति नहीं है, क्योंकि एक तो वहाँ पर अशोक गहलोत के खिलाफ जो एंटी इनकम्बेंसी होगी प्लस जो अंतरकलह है
वो पर वो नुकसान पहुंचाएगी कांग्रेस।
वो नुकसान पहुंचाएगी।
जी। वसुंधरा का चेहरा आए ना आए इसको लेकर बड़ी सुगबुगाहट चल रही है। कुछ हद तक कांग्रेस कहती है कि दोनों को साथ में ले आए, दिखा तो दिया है लेकिन अंतरकलह जैसा सुब्रत जी बोल रहे हैं कि वो अब भी बरकरार। आपको क्या लगता है Rajasthan और बात फिर madhya pradesh?
देखिए प्रवीण, सबसे पहले तो मैं सूरज जी की इस बात से पूरी तरह सहमत हूँ कि ये जो चुनाव होते हैं वो ठीक एक लगभग सात आठ महीने पहले होते हैं लोकसभा के, तो इसलिए हम इनको सेमीफाइनल कह देते हैं। पर अब सेमीफाइनल जैसा कोई मामला रहा नहीं है। विधानसभा में लोग अलग तरीके से वोट करते हैं। कर्नाटक में पिछली बार भी यही हुआ था कि भाजपा अच्छा नहीं कर पाई थी, लेकिन लोकसभा की सीटें अच्छी मिल गई। madhya pradesh में तो एक सीट छोड़ दो तो पूरी की पूरी लोकसभा की सीटें मिल गई। वही Rajasthan में हाल रहा, वही छत्तीसगढ़ में हाल रहा। तो लोकसभा में लोग अलग तरीके से वोट करते हैं और विधानसभा में लोग अलग तरीके से वोट करते हैं। पिछले चुनाव में भाजपा सोच नहीं सकती थी कि इतनी ऐसे हिंदी पट्टी के तीनों राज्य एक साथ चले जाएंगे, वो तो madhya pradesh को जैसे तैसे वापस ले आए सिंधिया जी की मदद से। जहां तक अब चुनावी सरगर्मी का सवाल है तो देख लीजिए कि भाजपा को भी ये पता है कि कमजोरी कहाँ पर है, इसलिए madhya pradesh में लगातार दौरे हो रहे हैं। आदिवासी मुद्दा बड़ा रहा और जो आदिवासी का मुद्दा उठाया भी जयशंकर जी ने, उसको मैं कहूँगा कि मुद्दा खड़ा हुआ और संयोग से वो भाजपा का नेता ही निकला, लेकिन जिस तरीके से डैमेज कंट्रोल में शिवराज सिंह चौहान जुटे, के जैसे उस व्यक्ति को ढूंढ के ले आए दशमत रावत को, उसके पैर वैर धोए, नाश्ता किया, तो डैमेज कंट्रोल जिस तेज गति से 24 घंटे के अंदर करने की कोशिश की, उससे समझ में आता है कि उस वोट बैंक को लेकर प्रधानमंत्री जाते हैं तो वो भी शेड्यूल में जाते हैं। अभी तुरंत में बात हो रही थी कि वहां पर कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा को अब बदले जाने की बात थी, वो नहीं बदला है। एंटी इनकम्बेंसी जो शिवराज सिंह चौहान की होगी उसको कैसे बदलेंगे, तो चार पांच घंटे की बैठक अमित शाह ने जो और जेपी नड्डा ने ली थी भोपाल में, उसमें तय ये हुआ था कि शिवराज सिंह चौहान रहेंगे क्योंकि उनकी एक जो फॉलोअरशिप है और जो उन्होंने लगातार मेहनत की है तीन कार्यकाल में, लेकिन उनके अकेले को पावर सेंटर न रख के प्रहलाद पटेल और दूसरे नेता भी खड़े किए जाएंगे। और उसी वक्त संकेत मिल गए थे कि किसी भी एक अन्य बड़े नेता, जिसमें तोमर जी का नाम सबसे आगे था, एक बड़ी जिम्मेदारी देकर भेजा जाएगा। और ये अब घोषणा औपचारिक रूप से हो चुकी है, उनको चुनाव प्रबंधन समिति जो है madhya pradesh की, उसका संयोजक बना दिया गया है। तो ये रही बात madhya pradesh की। कांग्रेस की जमीन इसलिए मजबूत है कि पिछली बार कांग्रेस बहुत अच्छा कर पाई थी और कांग्रेस ने सरकार भी बना ली थी, उनके विधायक टूट गए तो चले गए, तो जैसे विधायक टूटने का खामियाजा कर्नाटक में भुगतना पड़ा था, वो शायद भाजपा को यहां भी भुगतना पड़ेगा। जितने दल बदलू थे उनको जनता ने नकारा है। ऐसी स्थिति होती है तो भाजपा को पहले से ही अब ये चूंकि जानकारी है तो वो भी अपनी तरीके से डैमेज कंट्रोल में लगे हैं और मैदान छोड़ना नहीं चाहते।
जी।
उसके बावजूद भी मैं इस फिलहाल जो स्थिति दिख रही है उसमें इस आकलन से सहमत हूं कि madhya pradesh और छत्तीसगढ़ में भाजपा को मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ेगी।
कांटे का मुकाबला है।
Rajasthan में होता पलटा है, लेकिन उस पलटे में भी चेहरे की, आपने वसुंधरा से सवाल की शुरुआत की थी, पिछले चुनाव में तो सबसे बड़ा नारा ही ये लगा था कि मोदी जी से बैर नहीं पर वसुंधरा तेरी खैर नहीं, क्योंकि वसुंधरा को लेकर ही नाराजी थी और वहां के लोग वैसे भी पांच साल बाद एक ही सरकार और एक ही चेहरे से ऊब जाते हैं।
जी जी।
अशोक गहलोत चाहे जितनी ही मुफ्त की बिजली या अन्य घोषणाएं कर लें, उसके बावजूद भी Rajasthan के मतदाता का जो मानस है सत्ता और सरकार को बदल देने का, क्या ये सारी फ्री की घोषणाएं उस मानस को बदल पाएंगी, ये देखना पड़ेगा। और दूसरी बात निर्भर होगी भाजपा के चुनावी प्रबंधन पर और रणनीति पर।
विनोद जी, मोदी से बैर नहीं वसुंधरा तेरी खैर नहीं पिछली बार था, लेकिन कर्नाटक का चुनाव हुआ है, वो भी प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे पर ज्यादा रहा। बसवराज बोम्मई हालांकि सिटिंग सीएम थे, एक थोड़ा सा फर्क है यहाँ अपोजिशन, <laughs> हालांकि यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर जो है अभी सी
वो भी परिवार के ही थे वैसे, एस आर बोम्मई के बेटे, इसीलिए इसीलिए BJP ने कर्नाटक के चुनाव में परिवारवाद का मुद्दा उठाया ही नहीं।
ठीक है। अब मैं ये चा, जानना चाहता हूं आपसे कि यहां पर क्या है, कोई रिस्क होगी या फिर ऐसा लगता है कि Rajasthan में बहुत कॉन्फिडेंट हैं और अगर प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा ही वहां पर रखा गया जैसा अभी तक स्पष्ट हुआ है, तो ये लड़ाई जो है BJP को लग रहा है कि हमारे फेवर में दिखाई पड़ रही
देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी तो भाजपा के ऐसे ट्रंप कार्ड हैं जो हर जगह उनका चेहरा तो रहेगा ही, नतीजे कुछ भी हों, उनका चेहरा जो है madhya pradesh में भी रहेगा, छत्तीसगढ़ में भी रहेगा, Rajasthan में भी रहेगा, क्योंकि और कर्नाटक में था ही। जितने चुनाव 2014 के बाद से हुए हैं, हर चुनाव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे पर ही लड़ा गया है। अब वो परिणाम जो भी रहे हों, मुझे बिहार का वो चुनाव याद है जब मोदी जी रैली में कितने करोड़ दे दूं, एक पचहत्तर हजार करोड़, एक लाख करोड़, एक लाख बीस हजार करोड़, वही मोदी जी के चेहरे पर लड़ा गया था।
है। हम्म।
बत्तीस से ज्यादा सभाएं की थी मोदी जी ने। बंगाल का चुनाव मोदी जी के चेहरे पर, सारे मतलब, तो इसलिए ये बार बार कहना कि मोदी जी के चेहरे, मोदी जी का चेहरा तो रहेगा ही रहेगा।
नहीं, असरदार है। आपको क्या लग रहा है वो जी?
नहीं, मैंने कहा ना दोनों तरह के परिणाम आते हैं, कहीं मतलब सफलता मिलती है, कहीं विफलता मिलती है, अभी तक तो नतीजा यही है। तो अब जो जिन चुनाव का आप बात कर रहे हैं, देखिए ये बिल्कुल सब लोग सहमत हैं, दादा ने जो कहा कि ये चुनाव कोई विधानसभा के चुनाव, कोई लोकसभा के चुनावों का, का नतीजे का पूर्वानुमान नहीं होते हैं। हम लोग विश्लेषण करते हैं, उसमें अपना लगाते रहते हैं दाएं बाएं करके, क्योंकि कई बार ऐसा हुआ विधानसभा के चुनाव 2004 में BJP जीत गई थी और विधानसभा चुनाव और लोकसभा में हार गई, हार गई।
लोकसभा चुनाव में बहुत जबरदस्त हार BJP को,
और इसलिए ये अब बात यह है कि अगर राज्यवार देखें तो madhya pradesh में जो हमारे मित्रों ने कहा, जयदीप जी ने कहा, जयशंकर जी या दादा ने सबने कहा, मैं भी सहमत हूँ, वहाँ BJP के लिए दिक्कत है और ये बात BJP समझ रही है। नरेंद्र सिंह तोमर को जिम्मेदारी देना यानी एक संकेत है कि एक बड़े जो दो बार प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं, केंद्रीय मंत्री हैं, तो एक बड़े नेता को वहां इसीलिए लगाया गया है ताकि वो डैमेज कंट्रोल की कोशिश की जा सके।
तो ग्वालियर पे बहुत ज्यादा फोकस भी
या ग्वालियर ही इसमें BJP चला रहा madhya pradesh का।
हम्म क्योंकि पिछली बार कांग्रेस का जी
नरेंद्र सिंह तोमर, ग्वालियर चंबल संभाग, ग्वालियर चंबल संभाग जो है, बीडी शर्मा, नरोत्तम मिश्रा, ज्योतिरादित्य सिंधिया और नरेंद्र सिंह तोमर, चारों ग्वालियर से हैं, चार बड़े नेता हैं।
जी।
एक बड़े नेता कैलाश विजयवर्गीय हैं जो इंदौर मालवा क्षेत्र से हैं, वो इस समय साइडलाइन का आप कह सकते हैं।
हम्म। हम्म।
ताई अब राजनीति से आउट रिटायर हो चुकी हैं।
हम्म।
तो इस समय madhya pradesh BJP की पॉलिटिक्स पूरी जो है ग्वालियर चंबल संभाग से ही चल रही है। अब वो प्रहलाद पटेल को आप ले सकते हैं, लेकिन वो केंद्र में है, वो अलग उनका। अब तो madhya pradesh में ये दिक्कत है, ये बात स्वयं बीजेपी महसूस कर रही है। और ऐसा नहीं है कि छत्तीसगढ़ में बिल्कुल स्थिति ये हो गई है कि अभी अमित शाह जी की कल शायद जाने वाले थे, उन्होंने टाल दी मीटिंग, बाद में जाएंगे, जिसका कांग्रेस ने तंज भी किया।
ठीक
वहां रमन सिंह के बाद कोई पांच साल में कोई नया नेतृत्व तो बीजेपी विकसित नहीं कर पाई है। और अभी जो स्थिति है वो कांग्रेस के हक में लोग बता रहे हैं ज्यादातर madhya pradesh छत्तीसगढ़ में। Rajasthan में स्थिति वही जो सबने कहा उल्टा पलटी, Rajasthan में दिक्कत कांग्रेस की भी है और दिक्कत बीजेपी की भी है। कांग्रेस की समस्या ये है कि अशोक गहलोत के खिलाफ उतनी एंटी इनकम्बेंसी नहीं है जितनी कि विधायकों के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है। तो ये भी एक फैक्टर है। अगर विधायकों के टिकट कट जाते हैं ज़्यादा बड़ी संख्या में तो शायद कांग्रेस को उसका कुछ फायदा मिल सकता है। और अशोक गहलोत की जो योजनाएं हैं वो योजनाएं इस बार जमीन पर असर डाल रही हैं। लेकिन और सचिन पायलट वाला मामला भी कांग्रेस ने लगभग ये कर लिया है कि उनको शांत कर दिया, वो झगड़ा सड़क पर नहीं रहेगा।
ठीक
बीजेपी में क्या है, बीजेपी की गुटबाजी सतह पर भले अशोक गहलोत सचिन पायलट जैसे नहीं दिखाई पड़ती, लेकिन वो भी कई गुटों में वहां पर, सतीश पूनिया का गुट अलग है, वसुंधरा जी का अलग है, गजेंद्र सिंह शेखावत हैं और कई नेता हैं वहां।
जी, गजेंद्र सिंह शेखावत जी का अलग है जी। ठीक है विनोद जी, मैं आप क्योंकि वाइंड अप हम्म
और वो सुनिए, और वो गुटबाजी के जयपुर से लेकर के और जिले जिले तक है, ये बीजेपी के नेताओं का कहना है।
हम्म
अब उसको किस तरह बीजेपी नियंत्रित करती है, लेकिन उसके पक्ष में एक फायदा यह है कि सरकार के खिलाफ जो एंटी इनकम्बेंसी होती है उसका फायदा बीजेपी को मिल सकता है।
जी
अगर अभी जिस तरह जो प्रदर्शन वहाँ एक बड़ा प्रदर्शन, मीणा जो उनके है, किरोड़ी लाल मीणा जो उनके जो है बीजेपी के नेता है, जिन्होंने बड़ा जबरदस्त प्रदर्शन किया था, लाठीचार्ज भी हुआ था।
जी जी जी,
इस तरह अगर बीजेपी सरकार के खिलाफ माहौल बनाने में कामयाब रहती है तो वो बीजेपी वहां बेहतर पोजीशन में सरकार बना सकती है।
और आपसी फूट आगे आने वाले दिनों में कोई ना हो तो ये भी एक बार जी
लेकिन लेकिन बीजेपी के लिए भी उतना आसान नहीं है केक वॉक जैसा जैसा कि पहले होता था,
ठीक, कि रिवाज होता था एक बार वसुंधरा, एक बार हम तो एक पीढ़ी निकल गई, मैं बार बार कहता हूं एक पीढ़ी निकल गई जो इन्हीं दोनों को देख रही।
मतलब मुकाबला।
आपकी एनालिसिस इन तीनों राज्यों के बारे में क्या है राजबिहारी?
देखिए, जैसा विनोद जी कह रहे हैं कि Rajasthan में ठीक है बीजेपी में अंदरूनी है, लेकिन वहाँ जो रिवाज है और बीजेपी वहाँ बड़ी ताकतवर स्थिति में है, क्योंकि जो कांग्रेस में इतने समय, जो लंबे समय तक जो लड़ाई चली, सड़कों पे चल चली, खुद ही कह रहे हैं विनोद जी, तो उसका एक असर असर रहेगा। दूसरा, अशोक गहलोत सबसे कमजोर मुख्यमंत्री की तरह काम कर रहे थे, वो कहीं दिखाई भी नहीं देते थे, वो घोषणाएं करते रहे लेकिन कहीं दिखाई नहीं देते थे। तो वो एक बड़े एक बड़े कैसे ऐसा कहने कि निष्क्रिय मुख्यमंत्री के तौर पर रहे, वहाँ तो बदलाव निश्चित है ही। छत्तीसगढ़ में मान सकते हैं कांग्रेस वहाँ पर अच्छी स्थिति में है, लेकिन madhya pradesh में बीजेपी कमजोर नहीं है, लेकिन बीजेपी कमजोर नहीं है, ये ठीक है कि बीजेपी को लेके वहाँ कुछ तमाम तो तमाम आशंकाएं तमाम आशंकाएं देखिए वहां पर तमाम आशंकाएं जताई गई थी पिछले चुनाव में भी, कोई बहुत कम सीटें नहीं आई थी बीजेपी की, तो बीजेपी वहां गेन ही गेन ही का करने वाली है।
अरे 18 साल से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कमजोर कैसे कह देंगे, अभी तो चुनाव के नतीजे ही बताएंगे क्या होता है क्या नहीं होता। वोटिंग परसेंटेज
और दूसरा जो अभी चुनावी सर्वे आ रहे हैं, हम सब लोग वहाँ सब लोग आ रहे हैं, लेकिन जो चुनावी सर्वे आए हैं वहाँ बराबर दिखाई दे रही है। ये जरूर है कि जो चंबल का क्षेत्र है, ग्वालियर का क्षेत्र है, जैसे बता रहे हैं, वहाँ बीजेपी जरूर कमजोर है। और वहाँ इसलिए वहाँ कमजोर, वहाँ पर ये सही कह रहे हैं कि वहाँ नरेंद्र तोमर भी हैं, वहाँ पे सिंधिया भी हैं, वहाँ पर नरोत्तम मिश्रा भी हैं, वहाँ पर बी डी शर्मा भी हैं। लेकिन अगर इसके विपरीत आप देखेंगे, महाकौशल चले जाओ आप, मालवा चले जाओ आप, वहाँ पर बीजेपी बड़ी है अच्छी स्थिति में। अगर बीजेपी का नुकसान अगर इस क्षेत्र में होता भी है तो दूसरे क्षेत्र में भरपाई भी पूरी तरह से होने वाली है।
हालाँकि अब मैं अवधेश जी आपके पास भी आना चाहूँगा। महाकौशल जो जिसका जिक्र किया, और महाकौशल का ये इलाका जो है कमलनाथ की पकड़ वाला इलाका माना जाता है और इस इलाके से प्रियंका ने अपनी शुरुआत भी की। फिर दूसरा जो है ग्वालियर चंबल का इलाका है, फिर मालवा, निमाड़ और ये सारे क्षेत्रों में बुंदेलखंड की अपनी सियासत है, विंध्य का भी इलाका है जो कि उत्तर प्रदेश से लगा हुआ भी इलाका है। अब मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि महा जी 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 आप आप इसीलिए भी शायद उस पर लेकर आए कि ये ये घटना जो है ज़्यादा महत्वपूर्ण होने।
ये सीधी वाली घटना तो विंध्य की घटना है।
आपको लगता है ये जो पेशाब कांड हुआ है ये एक गले की हड्डी बन गया, डैमेज कंट्रोल की बात अभी जयदीप जी ने कही है, तो बहुत त्वरित कार्रवाई करनी पड़ी है, लेकिन आपको लगता है इसका कोई इंपैक्ट पड़ सकता है आने वाले दिन?
विनोद
देखिए, पहले तो यह ध्यान रखिए कि 2018 में भारतीय जनता पार्टी की जो Rajasthan और छत्तीसगढ़ में पराजय हुई, केवल एक कारण से पराजय हुई थी। सुप्रीम कोर्ट ने शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स एक्ट में कुछ चेंज किया था, विपक्ष का दबाव बढ़ा, भारतीय जनता पार्टी ने उसको पलट दिया। उसके कारण जो पिछड़ी जातियां थी और जो सवर्ण जातियां थी वो दोनों राज्यों में खिलाफ थी। छत्तीसगढ़ तो ये हार रहे थे रमन सिंह और, लेकिन ये दोनों राज्य बीजेपी जीतने वाली थी। madhya pradesh में आपको होगा सपाक्स बनी, वोट तो सवा परसेंट ही काटा उसने, लेकिन माहौल ऐसा बना दिया था कि बीजेपी उसके कारण बीजेपी कई जगह चुनाव हार गई थी। और madhya pradesh Rajasthan में तो विद्रोह ही हो गया, पार्टी टूट गई थी, तो वो एक बड़ा कारण था उस समय हारने में, अन्यथा बीजेपी दोनों जगह नहीं हारने वाली थी। और madhya pradesh में आपको पता है बीजेपी को वोट ज्यादा आया था, सीट में भी अंतर नहीं था, तो ये एक उस समय कारण था। अब उसके बाद के अभी की जो परिस्थिति है कि बीजेपी छत्तीसगढ़ में अभी तक जो वहां के जो मुख्यमंत्री हैं उनकी काट आज तक नहीं ढूंढ पाई है, लीडरशिप वहां नहीं खड़ी हो पाई है। वो छत्तीसगढ़ में तो बीजेपी के मेरी दृष्टि से अगर किसी एक राज्य के बारे में अभी मैं आश्वस्त होकर कह सकता हूं कि बीजेपी के लिए ज्यादा कठिनाई है तो वो छत्तीसगढ़ है। दूसरी बात कि बीजेपी जैसे लोग कह रहे हैं कि जनता के असंतोष और विरोध का सामना नहीं कर रही है, थोड़ा सा इन्होंने बोला भी है विनोद जी ने, भारतीय जनता पार्टी अपने समर्थकों कार्यकर्ताओं के असंतोष का सामना ज्यादा कर रही है। वो हमने कर्नाटक में देखा, वो हमने हिमाचल प्रदेश में देखा।
क्यों, ज्योतिरादित्य की वजह से?
नहीं नहीं, एक वो कारण नहीं है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी की स्टेट गवर्नमेंट में
हमेशा रहा है कि जब भी सत्ता में आती है तो प्रशासन और पुलिस जो है उसका वो हावी होती है, कार्यकर्ता स्थानीय नेता वो कमजोर पड़ते हैं, उनके काम नहीं होते हैं सामान्य काम भी, और ये हमेशा रहता है।
जी।
तो एक सीमा तक तो लोग झेलते हैं, लेकिन एक समय के बाद असंतोष होता है, वो असंतोष सब जगह दिख रहा है। मैं उत्तर प्रदेश में कार्यकर्ताओं में असंतोष था पिछली बार,
आप भी मान रहे हैं छत्तीसगढ़ बीजेपी और madhya pradesh बीजेपी की चुनौती है, ये मान रहे हैं Rajasthan में अच्छी से।
तो नहीं नहीं, छत्तीसगढ़ तो बहुत बड़ी चुनौती है। madhya pradesh में चूंकि कमलनाथ ने बुद्धिमत्ता से हिंदुत्व पर आक्रामक रवैया नहीं अपनाया है, उन्होंने बहुत बहुत ही बहुत ही पोलाइट वे में चल चला है तो
एक लाइन में कहिए ना, आपको लग रहा है मजबूत है कमजोर है बीजेपी?
नहीं नहीं, madhya pradesh में दोनों के बीच कांटे की लड़ाई इस समय दिख दिख रही है।
कांटे की लड़ाई, चलिए ठीक है।
एक, एक कारण और भी है madhya pradesh में कांग्रेस के पक्ष में कि कमलनाथ ने सरकार जाने के बाद madhya pradesh को छोड़ा नहीं।
हम्म हम्म।
आमतौर पर जो बड़े नेता होते हैं वो सीधे अपना सुविधापूर्वक केंद्र में चले जाते हैं। अशोक गहलोत भी मुख्यमंत्री पद से हटने के बाद केंद्र में आ गए थे, तो दिग्विजय सिंह आ गए, तो इस तरह से। लेकिन कमलनाथ ने जो है उसको छोड़ा नहीं, वो वहीं बने रहे। पहले लीडर अपोजिशन और प्रदेश अध्यक्ष दोनों बने रहे, बाद में उन्होंने प्रदेश अध्यक्ष पद संभाले रखा और लीडर अपोजिशन गोविंद सिंह को बना दिया गया। तो ये भी एक कारण है कमलनाथ के प्रति लोगों में ट्रैक्शन भी है वहां पर madhya pradesh में।
पर यहाँ कांग्रेस के संगठन की राजनीति तो कोई करना नहीं चाहता था और मंत्री बन नहीं सकते थे, मिलता भी क्या आके केंद्र में?
नहीं नहीं, जो जो नहीं, जो भी आराम तो कर सकते थे दिल्ली में आकर के जनरल सेक्रेटरी बन जाते और उनको बहुत सारे नहीं ऑफर थे उनको भाई, उनको कांग्रेस के उस समय जब ये चल रहा था तो उनको कई सारे ऑफर थे, अहमद पटेल वाली पोजीशन, कोषाध्यक्ष, ये सब जो है, है तो इसलिए ऐसा नहीं तक
हाँ नहीं <laughs> चलिए, पर फिर भी एक इंपॉर्टेंट ठीक नहीं, अध्यक्ष के लिए भी वो दौड़ में पहले मना कर चुके थे कि मैं नहीं बनूंगा।
नहीं, प्रवीण विनोद जी की इस बात से बिल्कुल सहमत होगा जा सकता है कि कमलनाथ जी ने मोर्चा नहीं छोड़ा है और वो अचानक ढाई साल में सरकार चले जाने का बल्कि उनको झटका लगा तो उन्होंने उसको बल्कि इस रूप में लिया कि नहीं, किसी भी तरीके से खोई हुई जमीन या जिस तरीके का भी षड्यंत्र हुआ, ज्योतिरादित्य सिंधिया चले गए और ऐसी उम्मीद नहीं थी कि दिग्विजय सिंह आश्वस्त करते रहे थे ऐसा नहीं होगा केंद्र को, पर हो गया।
था नहीं।
महत्वपूर्ण बात यह कि सीधी जिले की घटना का और जयशंकर जी ने भी और अवधेश जी ने, वो महत्वपूर्ण क्यों है, हम ग्वालियर चंबल की बात जरूर कर रहे हैं लेकिन हम इसकी अलग से हालांकि चर्चा कर चुके हैं, पर इस शो में बात उठी है तो ये महत्वपूर्ण है कि आदिवासी बेल्ट में ही सबसे बड़ा झटका भारतीय जनता पार्टी को लगा था। कुल सैंतालीस आदिवासी सीटें आरक्षित हैं वहां पर madhya pradesh में, उसमें से 30 सीटों पर 2018 के चुनाव में कांग्रेस जीती थी, केवल 15 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार जीते थे और एक निर्दलीय उम्मीदवार जीते थे वहां पे। जबकि 2013 के चुनावों में इसके ठीक विपरीत हुआ था, वहां पर 31 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी जीती थी और 15 सीटों पर कांग्रेस जीती थी। तो दांव पलटा कहां पर है, खेल पलटा है। ऐसे ही ग्वालियर चंबल में भी नुकसान हुआ है, लेकिन बड़ा नुकसान वहां, इसीलिए शहडोल जाते हैं वो, इसीलिए आदिवासी क्षेत्रों में राहुल गांधी के भी दौरे कराए जाते हैं, भारत जोड़ो यात्रा को भी वहां से निकाला जाता है, और इसलिए पूरी आदिवासी राजनीति जो भाजपा की देश के स्तर पर भी जारी है, जिसमें द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रीय, वो बहुत महत्वपूर्ण है। और इसीलिए इस घटना पर जो त्वरित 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 जो डैमेज कंट्रोल हुआ वो इसलिए हुआ कि अचानक इतनी बड़ी जमीन खिसक जाना, जहां पर पिछले चुनाव में आपने सैंतालीस में से इकतीस सीटें जीती थी, वहां अगले चुनाव में सैंतालीस में से आपके पास केवल पंद्रह से सोलह सीटें रह जाना और तीस सीटें कांग्रेस के खाते में चला जाना, एकदम पैरों तले जमीन खिसकने जैसी बात है वो तो।
और कांतिलाल भूरिया को एक्टिव किया हुआ उसके लिए,
जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं इस पे? फाइन
नहीं नहीं, कुछ नहीं कहना चाहते हैं, मैं यही कहना चाहता हूँ सिर्फ ये।
कुछ तो कह दीजिए, ऐसा ना करो।
नहीं, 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 चूंकि द्रौपदी द्रौपदी मुर्मू जी का भी नाम आ गया और वही सवाल उठता हो, कौन सा हिंदुत्व?
जी। हाँ।
जिस हिंदुत्व में राष्ट्रपति होने के बावजूद एक आदिवासी महिला को मंदिर की ड्योढ़ी पर नहीं जाने दिया जाता, गर्भगृह में नहीं जाने दिया जाता है, मुख्यमंत्री जाता है और बाहर रहते हैं और राष्ट्रपति
गर्भगृह। दिल्ली में।
उस पे तो पुजारियों की भी सफाई आ गई, वो बड़ा लंबा चल चुका है कि वो हमको जानकारी नहीं थी।
देश के बाहर। नहीं, यह है, यह है, यह है।
हम्म।
देखिए सीधी सी बात है, सम्मान की बात जो है ज्यादा चोट करती है। लोगों को लगता है कि हमारे आत्म आज कर्नाटका में भी देखिए ना, कर्नाटका में भी आदिवासी बड़े पैमाने पे कांग्रेस के साथ गए, बीजेपी के साथ नहीं रहे।
ये सोशल रिफॉर्म की बात है, ये समा, ये समाज में समस्याएं हैं, ये ये सामाजिक सुधार का विषय है।
हम्म।
कर्नाटका का चुनाव देखिए तो भी नतीजे सामने आए। इसलिए कह रहा हूं कि दलितों में और आदिवासियों में घुसपैठ किया था आरएसएस के जरिए, इन्होंने किया, काफी काम किया है, पकड़
अभी तक पकड़ रही है,
घुसपैठ की है।
रही है, लेकिन नहीं, अब कमजोर हो गई।
अब कमजोर हो रही है, आप ये कह रहे हैं।
अब लोग समझने लग गए हैं कि ये हमारे हितों के विरुद्ध हैं, ये ये मनुस्मृति के लोग हैं, ये चितपावन ब्राह्मणों की संस्था है, ये वो संस्था लोग हैं जो दलित, ओबीसी और आदिवासियों के विरुद्ध हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये भावना लोगों के अंदर जा रही है।
अरे भाई जयशंकर जी, ये 1925 से रथ लग रहा है, चितपावनों की संस्था है, मनुस्मृति की है, मनु मनुस्मृति मनुस्मृति मनुस्मृति।
भाई एक भी बताओ ना, चितपावन ब्राह्मणों के अलावा रज्जू भैया को छोड़ के कौन संचालक बना?
अरे भाई वो अलग आपके लिए वो मुद्दा होता है।
एक मिनट, एक मिनट, दादा भी कुछ बोलना चाह रहे थे।
ये दलितों और आदिवासियों में इस समय इस समय बीजेपी और आरएसएस का आरएसएस के प्रति आकर्षण।
आदि, आदि, आदिवासियों पे
थोड़ा बहुत टोकता हूं मैं तो सबको
आदिवासियों पर एक चीज जोड़ना चाहूंगा।
जी जी।
सुनता हूं।
अभी जो बंगाल में पंचायत के चुनाव हुए हैं, पूरे आदिवासी बेल्ट में, चाहे वो कूच बिहार में हो चाहे जंगल महल में हो, बीजेपी का परफॉर्मेंस बहुत पुअर रहा है,
हम्म।
पुअर रहा है। और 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 वो इलाका कौन सा है? जंगल महल का जो इलाका है वो वो उड़ीसा से संलग्न है, द्रौपदी मुर्मू जी के घर के पास का इलाका है। तो ये एक बीजेपी के लिए चिंता की बात है। और बंगाल के चुनाव में जो, जो सबसे बड़ी बात उभर के आई है, बीजेपी अपने 18 सीटों में से तकरीबन 10 सीटों की इलाके में पंचायत में बहुत बुरा की है इस बार, नंबर वन। नंबर टू, यूनिटी की जो बात करते हैं, वहां पर वहां पर लेफ्ट और कांग्रेस ने अपनी वोटें बढ़ाई हैं, सीटें बढ़ाई हैं, और ममता अब चाहेगी कि भैया आप अलग ही रहो, क्योंकि एंटी वहां पर तो वहां पर क्या है, पूरे देश में एंटी बीजेपी वोट है, वहां पर एंटी तृणमूल वोट है। तो एंटी तृणमूल वोट अगर बढ़ता है तो ममता को क्या तकलीफ है,
हम्म। हम्म। उनका तो फायदा होगा।
उनको फायदा होगा।
हाँ हाँ, जैसे गुजरात में हुआ था।
हाँ।
आप कुछ कहना चाह रहे थे फाइनल टिप्पणी कैमरे में।
देखिए पश्चिम बंगाल में जो जिस पश्चिम बंगाल की जो बात कर
इधर क्या
हम्म।
रहे हैं भट्टाचार्य जी, वहां पर तिरसठ हजार सीटों में से चालीस हजार से ज्यादा लोगों को नामांकन नहीं करने दिया गया। वो टीएमसी ने जो चुनाव जीता है कूच बिहार, जैसे कूच बिहार की बात कर रहे हैं, जंगल महल की बात कर रहे हैं, या ये या ये भी कह सकते हैं कि जहां पर माओवाद का पहले, पहले प्रभाव रहा वहां पर बीजेपी को इस बार झटका लगा। लेकिन क्यों लगा? क्योंकि टीएमसी ने जो आतंक मचा रखा था उसके कारण बहुत सी जगह नामांकन नहीं हो पाए, प्रचार नहीं हो पाया और जबरन बूथ कब्जा किया गया।
हम्म।
चलिए, तो ये एक एनालिसिस से
वैसे वैसे उत्तर प्रदेश से पंचायत चुनाव हुए थे ना, तो पंचायत चुनाव में तो सपा और बसपा इनके बहुत वोट आए थे, लेकिन जब जिला पंचायतों के चुनाव हुए तो वही धन बल शस्त्र बल सब प्रयोग करके और BJP ने अपना बहुमत दिखा दिया।
ये ये खिलाड़ियों का मामला होता भाई, जब खेल शुरू होता है तो खेल ऐसे ही चलता रहता है।
उत्तर तो ये सत्ताधार हमेशा स्थानीय चुनाव में सत्ताधारी पार्टी जो है मिसयूज करती ही करती है,
चलिए, अब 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 क्योंकि क्योंकि वक्त हो गया समापन का, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी मेहमानों का, आप चर्चा में जुड़े।
हर जगह करती है मिसयूज।
आप दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद जो Khabro ke Khiladi कार्यक्रम को इतना पसंद करते हैं। आप अपनी टिप्पणियां जरूर करें, आपको कार्यक्रम कैसा लगता है, और आपके जो कमेंट्स होते हैं ये आगे की रिपोर्ट्स बनाने में भी हमारे लिए बहुत काम आते हैं। तो जनता जनार्दन की राय सबसे महत्वपूर्ण है, आप इसे शेयर करिए, आप अपने कमेंट करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद Khabro ke Khiladi को देखने के लिए।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, channel सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में।